हाय एवरीवन, आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ एक कप सूजी से बनने वाला बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही tasty नाश्ते की रेसिपी। ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होगा क्योंकि हम इसे मैदे से नहीं बनाएँगे, इसे हम सिर्फ सूजी और गेहूँ के आटे से बनाएँगे। तो चलिए इस मज़ेदार रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे एक बड़ा सा बोल, फिर हम डालेंगे इसमें एक कटोरी गेहूँ का आटा। आप कप या कटोरी कोई भी मेजरिंग के लिए सेट कर सकते हैं। फिर हम डालेंगे उसी कटोरी से एक कटोरी सूजी। तो सूजी यहाँ पे मैंने मोटी वाली ली है, आप कोई भी सूजी ले सकते हैं। फिर हम डालेंगे इसमें तीन बड़े चम्मच सफ़ेद वाले तिल, ये मार्केट में बहुत ही ईजिली मिल जाते हैं। फिर हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा हरा धनिया बारीक कटा हुआ और फिर डालेंगे इसमें एक छोटी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, चिली फ्लेक्स जिसे कहते हैं। और फिर हम डालेंगे इसमें स्वाद अनुसार नमक। अब हम इन सभी ड्राई इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सभी चीज़ों को मिक्स करने के बाद अब हम डालेंगे इसमें मोयन। तो मोयन के लिए मैंने यहाँ पे दो चम्मच तेल लिया है। तेल को डालने के बाद अब हम इसे हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे, जिससे कि सूजी के कण कण में मोयन लग जाए। फ्रेंड्स, अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हैं और आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो इसे अपने फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें, जिससे कि मेरे जो वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में सबसे पहले आए। तो इस प्रकार से हमने मोयन को आटे में अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम लेंगे एक छोटी सी कटोरी और फिर हम इस आटे को इसमें निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच आटा निकाल लिया है, इसे हम साइड में रख देंगे। अब इस बचे हुए आटे में हम पानी डाल के इसका एक नरम डो बना के तैयार करेंगे। जैसे हम रोटी का डो बनाते हैं ना, उससे हम थोड़ा सा नरम इसे बनाएँगे, क्योंकि ये सूजी है, सूजी गूँथने के बाद थोड़ा फूलती है, तो इसके लिए हम इसे थोड़ा सा नरम आटा लगा देंगे तो ये फूल के बिल्कुल परफेक्ट डो बन जाएगा। तो इसमें पानी डाल के हम दो से तीन बार में इसे अच्छे से गूँथ लेंगे। तो मैंने ये डो को तैयार करने में एक कप पानी का यूज किया है और आप देख सकते हैं ये बहुत ही नरम आटा लग के तैयार हो चुका है। तो अब हम इसे इस प्रकार से आटे को सेट कर देंगे और फिर हम इसे ढक के दो से तीन मिनट के लिए रख देंगे, जिससे कि सूजी हमारी अच्छे से फूल जाए। अब जो हमने कटोरी में आटा निकाल के रखा था उसको हम ले लेंगे और इस पर हम पानी डाल के इसका एक घोल बना के तैयार करेंगे। तो घोल को भी हम एकदम गाढ़ा नहीं बनाएंगे, थोड़ा पतला रखेंगे और जब ये सूजी फूल जाएगी तो ये बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में आ जाएगी। तो आप सोच रहे होंगे कि ये घोल कितना ज़्यादा पतला है, लेकिन परेशान ना होइए, ये सूजी है, सूजी अभी फूलेगी और ये थोड़ा सा ठीक हो जाएगा। तो अभी हम इसे भी साइड में रख देंगे।
तो चलिए अब हम तैयार करते हैं स्टफिंग। तो इसके लिए हमने यहाँ पे चार से पाँच उबले हुए आलू ले लिए हैं। ये आलू बहुत ही छोटे साइज़ के हैं। अगर बड़े साइज़ के आलू हों तो आप दो या तीन ले सकते हैं। अब यहाँ पे हमने एक ग्रेटर लिया है और इससे हम आलू को बिल्कुल बारीक ग्रेट कर लेंगे। अगर आप चाहें तो इन्हें हाथों से भी मैश कर सकते हैं। इसमें एक भी लम्स नहीं रहना है, इसलिए मैं इसे ग्रेटर से ग्रेट कर रही हूँ। ये देखिए, ये एकदम बारीक ग्रेट हुई है। बस इसी प्रकार मैंने सभी आलू को ग्रेट कर लिया है। और अब हम डालेंगे इसमें कुछ मसाले। तो यहाँ पे मैंने डाला है हाफ़ टी स्पून हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे, इससे इसमें कलर अच्छा आएगा। और हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर डालेंगे और एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। आप जितना बारीक इसे कट कर सकते हैं उतना बारीक करके इसमें डालेंगे। तीन हरी मिर्ची डालेंगे, जिसको मैंने बिल्कुल बारीक कट कर लिया था। एक छोटा चम्मच डालेंगे हम कुटी हुई लाल मिर्च। और फिर हम डालेंगे इसमें आधी छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर और इसे बिल्कुल चटपटा बनाने के लिए इसमें डालेंगे आधा चम्मच चाट मसाला और फिर डालेंगे इसमें नमक स्वाद अनुसार। अब हम इन सभी चीज़ों को करेंगे अच्छे से मिक्स। तो आप देख सकते हैं हमारी बहुत ही चटपटी सी स्टफिंग बनके तैयार हो चुकी है। अगर आप इसे और भी चटपटा बनाना चाहते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा गरम मसाला या फिर मिक्स हब भी डाल सकती हैं। अगर घर में कोई बर्थडे पार्टी हो या गेस्ट आ जाए या फिर आपका ही कुछ चटपटा खाने का मन हो तो आप समोसा कचौरी के जगह आप इसे बनाकर ज़रूर खाएँ। ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है और इसके अंदर तक बिल्कुल भी तेल नहीं जाता। ये आटे से और सूजी से बनता है तो ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी होता है। तो इस प्रकार से हमने स्टफिंग को बना के तैयार कर लिया है। तो स्टफिंग हमारी बनके तैयार हो गई है। तो चलिए इसे हम साइड में रख देते हैं और चेक करते हैं आटे को कि आटा हमारा अच्छे से सेट हुआ है या नहीं। तो इसका हम ढक्कन हटा देंगे और आप देख सकते हैं आटा हमारा बहुत ही अच्छे से सेट हो चुका है। सूजी फूल के थोड़ा थिक भी हो चुकी है। तो अब हम ले लेंगे एक चकला या चॉपिंग बोर्ड और फिर हम इस आटे को उस पर रख देंगे। आटे को रखने के बाद हम एक बार इसे इस प्रकार से थोड़ा सा सेट कर लेंगे आटे को और फिर हम इसे एक चाकू की हेल्प से इसे बीच से कट कर लेंगे। इसके हम दो टुकड़े करेंगे। आपको अगर छोटे बनाने हैं तो आप इसके तीन टुकड़े भी कर सकते हैं। अब हम इस आटे के एक भाग को हटा देंगे और दूसरे भाग की हम एक बड़ी सी लोई तैयार करेंगे। इस प्रकार से हमने लोई बना ली है। अब हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा सूखा आटा जिससे कि ये चिपके ना। आप इसकी जगह तेल भी लगा सकते हैं। और आटा डालने के बाद अब हम इसकी एक गोल रोटी बना के तैयार करेंगे। इसे हम जैसे नॉर्मल रोटी बनाते हैं ना, उससे हम इसे थोड़ा सा मोटी रखेंगे। तो ये देखिए हमने रोटी को बना के तैयार कर लिया है। आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं, एक ना ही ज़्यादा मोटी है और ना ही ज़्यादा पतली है। नॉर्मल रोटी से बस थोड़ा सा मोटी है। तो अब जो हमने स्टफिंग बना के तैयार की थी उसको हम इसमें रखेंगे थोड़ा थोड़ा करके और बिल्कुल पतली सी लेयर इसमें लगाएँगे। ज़्यादा मोटी नहीं लगाना, बिल्कुल हमें इसकी पतली लेयर लगाना है।
अगर ये चम्मच से लगाते नहीं बन रहा है तो आप इस स्टफिंग को हाथों से भी इसमें लगा सकते हैं। बस इसे ज़्यादा नहीं लगाना, बिल्कुल हल्का हल्का सा ही लगाना है। तो इस प्रकार से मैंने रोटी में बढ़िया से स्टफिंग को लगा दिया है। अब हम इसे किनारों में इस प्रकार से पकड़ेंगे और इसे थोड़ा सा उल्टा करके हम इसे दबा देंगे, जिससे कि इसके किनारे खुले ना। और फिर हम इसे रोल रोल करते करते बिल्कुल फोल्ड कर देंगे और फिर इसे हम इस प्रकार से दबाते हुए थोड़ा सा और पतला करेंगे। यह भी बीच में थोड़ा सा मोटा है, इसको बिल्कुल बराबर पतला करेंगे। और जो इसके किनारे का भाग है इसको हम फोल्ड करके अंदर को कर देंगे, जिससे कि ये आटा बाहर ना रहे और स्टफिंग के साथ हो जाए। ये देखिए बढ़िया सा रोल हमारा बन चुका है, ना ही ज़्यादा बिल्कुल मोटा है, बिल्कुल बराबर बना है। तो इस प्रकार से रोल को अब हम इस तरह रख लेंगे और फिर हम लेंगे एक चाकू और फिर हम इसके इस प्रकार से टुकड़े करेंगे। इसके आप जितने पतले टुकड़े करेंगी नाश्ता उतना ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। तो इसलिए आप इन्हें ज़्यादा मोटे ना करें, वरना ये अंदर तक नहीं पकेगा और कच्चा रह जाएगा। तो आप देख सकते हैं कितना लेयरदार नाश्ता हमारा बना है। इसी प्रकार मैंने पूरे रोल को कट कर लिया है और आप देख सकते हैं कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में और देखने में बहुत ही यूनिक नाश्ता लग रहा है। तो इस तरफ मैंने पहले ही तेल को गर्म होने के लिए रख दिया था, तो तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। गैस को हमें बिल्कुल हाई रखना है और अब हम ये नाश्ता लेंगे और फिर हमने जो घोल बनाया था उसको हम लेंगे और घोल को एक बार अच्छे से फिर से मिक्स कर लेंगे। और आप देख सकते हैं घोल भी हमारा पहले से गाढ़ा हो चुका है। तो नाश्ते को हम लेंगे और इस घोल में डिप करेंगे इस प्रकार से और फिर हम लेंगे एक फॉक और उसकी हेल्प से हम इस नाश्ते को निकाल लेंगे, जिससे कि जो इसमें स्ट्रॉ पानी होगा वो सारा पानी निकल जाएगा। और अब हम इसे तेल में डाल देंगे। ये देखिए कितनी आसानी से हमने इस नाश्ते को तेल में डाल दिया है। बस इसी प्रकार से हम ये दूसरा नाश्ता भी आपको दिखाते हैं। ये देखिए इसमें एक भी पानी नहीं रहता, वो पूरा ना पानी नीचे चला जाता है और हम इस नाश्ते को तुरंत ही तेल में डाल देते हैं। ये देखिए इसी प्रकार हम फिर से इस नाश्ते को डाल देंगे। ये देखिए हमें एक ही बार में पूरी कढ़ाई नहीं भर देनी है, हमें इन्हें थोड़ा-थोड़ा करके पकाना है। इसमें जितना स्पेस होगा ये उतने ही अच्छे से पकेंगे। तेल में डालने के बाद अब हम इन्हें बिल्कुल हाई फ्लेम में पकाएंगे। तो ये देखिए एक साइड से अच्छे से कुक हो गए हैं, तो इन्हें हम इस प्रकार से पलट देंगे जिससे कि दूसरी साइड से भी अच्छे से कुक हो जाएं। मैंने इन्हें पकाते हुए तीन से चार बार पलटा है, पलट पलट के इन्हें पकाया जिससे कि चारों तरफ से अच्छे से क्रिस्पी हो जाएं। इस नाश्ते को पकाने में ज़्यादा समय नहीं लगता, ये एक से डेढ़ मिनट में ही पक के तैयार हो जाते हैं।
अब ये चारों तरफ़ से पक चुके हैं, आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा ये क्रिस्पी लग रहे हैं। तो अब हम ज़्यादा देर इन्हें नहीं पकाएँगे वरना ये जल जाएँगे। तो चलिए इन्हें हम निकाल लेते हैं। तो अब हम इन्हें इस जाली वाले बर्तन से निकालेंगे जिससे कि इसमें जितना भी एक्स्ट्रा तेल होगा वो सारा बाहर निकल जाएगा। ये देखिए, अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है, आप देख के ही आपको पता चल रहा होगा कि ये नाश्ता कितना ज़्यादा tasty बना है। बस इसी प्रकार से हम दूसरा बैच भी फ्राई कर लेंगे। उसी प्रकार हम फिर से इसे नाश्ते को इस घोल में डिप करेंगे और फिर इसे कढ़ाई में डालेंगे। तो इस बार मैंने थोड़ा से ज़्यादा नाश्ते को डाला है और डालने के बाद इसे भी मैंने हाई फ्लेम में पकाया है। तो दूसरे बैच को भी मैंने इसी प्रकार से पका के तैयार कर लिया है। तो चलिए इसे भी हम इस प्लेट में निकाल लेते हैं। यकीन मानिए ये नाश्ता इतना ज़्यादा क्रिस्पी बना है कि आप इसे एक बार बनाएँगे तो बाहर के समोसे कचौरियाँ खाना तो भूल ही जाएँगे। तो चलिए ये नाश्ता हमारा बन चुका है, तो इसे हम सर्व करते हैं। तो यहाँ पे मैंने सर्विंग प्लेट ले ली है और फिर हम अपने बहुत ही क्रिस्पी और हेल्दी नाश्ते रखेंगे। तो इसे मैंने हरी चटनी और केचप के साथ सर्व किया है। आप इसे किसी भी चटनी के साथ खा सकते हैं या फिर आप इसे गर्मा गर्म चाय के साथ ऐसे ही खा सकते हैं। तो चलिए मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ। तो ये देखिए कितनी लेयरदार बना है नाश्ता हमारा, और ये अंदर तक एकदम सूखा है और अंदर तक बिल्कुल पका हुआ है। इसके अंदर एक भी तेल नहीं है। अगर आपको मेरी आज की एक कप सूजी से बनने वाली बहुत ही हेल्दी और बहुत ही क्रिस्पी नाश्ते की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो के नीचे जो लाइक का बटन से ज़रूर क्लिक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अब हम मिलते हैं आपको एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।